RRB JE, RRB senior section engineer, RRB ALP, इन तीनों को लेकर बहुत से सवाल लगातार मेरे पास आते हैं। लेकिन इस बीच जो सबसे बड़ा सवाल बच्चों की तरफ से मेरे पास आया वो senior section engineer को लेकर है। देखिए, हालांकि आप देख रहे हैं तो मोटे-मोटे अब लगभग 10 साल हो गए हैं, ठीक है ना, जिसमें कि senior section engineer की वैकेंसी नहीं आई है। हालांकि रेलवे ने अपने एक कथन में खुद ही कहा कि हम इस बार सेक्शन इंजीनियर की वैकेंसी रीओपन करेंगे और दोबारा से अब इसके ऊपर रिक्रूटमेंट होगा, लेकिन वैकेंसी तो नहीं आ रही है। ऑल्दो अब उम्मीद है कि इलेक्शन से पहले रेलवे को अपनी वैकेंसीज आउट करनी पड़ेंगी और बहुत सारे सोर्सेज कह लीजिए अब ऑथेंटिक हैं या नहीं है हम तो नहीं कह सकते, लेकिन ये जरूर माना जा रहा है कि वैकेंसी जरूर आएगी। इसलिए senior section engineer के ऊपर, ठीक है ना, मैं पूरी आप लोगों को कहानी बता देता हूं कि senior section engineer क्या होता है, उसका करियर प्रमोशनल स्ट्रक्चर क्या होता है, सैलरी क्या मिलती है, क्या काम होता है, ठीक है ना, किस किस डिपार्टमेंट में भाई क्या क्या डिपार्टमेंट होते हैं जिसमें कि क्या क्या काम किया जाता है। चलिए शॉर्ट में जानते हैं। देखिए, senior section engineer की बात ऐसी है कि भाई इलेक्ट्रिकल हो, सिविल हो, मैकेनिकल हो, तीनों ब्रांचेस के अंदर आपको ये senior section engineer की पोस्ट मिलेगी, ठीक है। तो इस बार उम्मीद है कि मोटी मोटी करीब 3 से 4 हजार पोस्ट senior section engineer की आएंगी जैसे ही नोटिफिकेशन आता है। उसके लिए आप लोगों के लिए यूट्यूब पे क्लासेस भी चलेंगे। डेली क्लास टाइम मेरा 8 बजे है। अभी एसएससी का आपको कैलेंडर आउट है, इसलिए एसएससी की क्लासेस पे चल रही हैं। आप हो सकता है ऑल इंडिया किसी भी ae je exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो 8 बजे आप क्लास कर सकते हैं यूट्यूब पर लाइव। अब यहां पर बात यह है कि senior section engineer जो होता है, आप ये कहेंगे कि मेजर मेजर स्टेशंस पर हेडक्वार्टर्ड होता है। 100 से 150 किलोमीटर तक का ट्रैक एक senior section engineer की कैटेगरी में आता है। देखिए, कोई बड़ा डिवीजन होता है तो उसमें थोड़ा ज्यादा ट्रैक की लेंथ आ जाती है, कोई छोटा डिवीजन होता है तो थोड़ा कम आ जाती है। तो 100 से 250 किलोमीटर की ये रेंज है, ठीक है। अब इसमें खास बात यह है कि एक senior section engineer के पास उसके अंडर में कई सारे जूनियर इंजीनियर्स होते हैं, 2 3 4 डिपेंडिंग अपॉन द आप कह सकते हैं डिवीजन, ठीक है ना, और ज्यादा भी हो सकते हैं, राइट है। अब यहां पर यह है कि उसके साथ और भी असिस्टेंट रहते हैं, जैसे उसके पास ट्रैकमैन रहता है, गैंग्समैन रहता है, खलीसीज रहते हैं, पेट्रोल मैन रहते हैं, ये सब, क्योंकि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है किसी भी तरह का अगर ट्रैक पे मेंटेनेंस होना है तो वो भाई उसका काम है, कोई ट्रैक लेइंग होनी है तो वो senior section engineer के अंडर में हो रहा है, ठीक है ना। किसी तरह का आप कह सकते हैं रिपेयर वर्क होना है तो वो उसके वहां पर जितना भी आप कह सकते हैं कि एक स्मूथ मूवमेंट ऑफ ट्रेन के लिए कोई रिस्पॉन्सिबल है तो वो senior section engineer है on site. Senior section engineer की निगरानी में सारा, और ये मैं आपको बता देता हूं बहुत क्रूशियल पार्ट है। अगर मैं यहां पर एक चीज ये बहुत पॉइंट आउट करूं तो अगर आप कह सकते हैं कि जूनियर इंजीनियर और सेक्शन इंजीनियर, ये दो वो आप कह सकते हैं इंजीनियर हैं ऑन साइट जिनकी निगरानी में ही आज जो ट्रेन का मूवमेंट है पूरा का पूरा एफिशिएंटली हो पा रहा है। अगर ये काम अपना, मतलब आप ये मान के लिए बहुत ज़िम्मेदारी वाला काम है, ठीक है ना। आप अगर मान लेते हैं पीडब्ल्यूडी में चलेगा और आपको रोड कंस्ट्रक्शन का काम दिया गया, रोड थोड़ी ऊपर नीचे भी हो गई, ठीक है, चल जाता है। ट्रैक में ऐसा नहीं हो सकता। रेलवे में सेफ्टी कम्स फ़र्स्ट, ठीक है ना, और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क होता है। अब यहाँ पर अगर बात करते हैं तो सिविल इंजीनियरिंग के अंदर अगर मैं बात करता हूँ तो बेसिकली चार डिपार्टमेंट होते हैं, ठीक है ना। इसे इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट बेसिक नाम से बुलाया जाता है रेलवेज के अंदर, ठीक है ना। इसमें एक design and drawing drawing department होता है, एक ब्रिज होता है, एक परमानेंट वे होता है और एक वर्क डिपार्टमेंट होता है। ये चार डिपार्टमेंट है। इसमें अगर मैं मोटी मोटी बात करूँ तो परमानेंट वे और वर्क डिपार्टमेंट जो हो गया ना, ये बेसिकली साइट बेस्ड काम है। कि आपको साइट पर जाना है, सारा काम कराना है, ठीक है ना, आप पूरा ट्रेवल करेंगे साइट पर पूरा, ठीक है, तो ओपन लाइन बोला जाता है इसको। और ब्रिज एंड जैसे आपको, आप चाहते हैं कि मेरे को ऑफ़िस वर्क मिले तो आप ब्रिज डिपार्टमेंट में जा सकते हो, डिज़ाइन एंड ड्राइंग डिपार्टमेंट में जा सकते हो। इसमें सारा काम मेजरली क्या है, ऑफ़िस वर्क है। मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं कहेंगे लेकिन अस्सी परसेंट कहेंगे कि इसका काम जो है ऑफ़िस में बैठ के होता है, ठीक है। तो ये आप डिपेंड कर सकते, मतलब आपको कैसा चाहिए, आपको फ़ील्ड ड्यूटी चाहिए तो आप ये ले सकते हैं, आपको ऑफ़िस वर्क चाहिए तो आप ये ले सकते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर यहाँ पर देखें तो सबसे पहले डिज़ाइन एंड ड्राइंग डिपार्टमेंट की बात करते हैं। Responsible for the design and drawing part of that section. तो वहाँ पर जितना भी आपका डिज़ाइनिंग का पार्ट आ रहा है, ठीक है ना, जितना भी ड्राइंग का पार्ट आ रहा है, वो सारा का सारा इस डिपार्टमेंट को हैंडल करना होता है। ब्रिज डिपार्टमेंट बेसिकली यहाँ पर हैंडल करता है कि जो भी आपके रेलवे के ब्रिजेस हैं उनकी मेंटेनेंस ईयर ऑन ईयर या क्वार्टरली बेसिस पे जिस भी बेसिस पर असाइन की गई है उस बेसिस पे ब्रिज का, ब्रिज डिपार्टमेंट वालों का काम है कि वो उसको हैंडल करेंगे। ट्रैक में जितना भी काम होना है उसकी रिपेयर, उसकी मेंटेनेंस, उसमें किसी भी तरह का काम वो परमानेंट वे वाले देखेंगे भाई, ठीक है ना। Senior section engineer permanent way is the most responsible person भाई साहब। और उसके बाद वर्क डिपार्टमेंट अगर मैं कहता हूँ, ठीक है, तो इसका काम है कि जो रेलवे स्टेशन बनने हैं, रेलवे प्लेटफॉर्म बनना है, रेलवे कॉलोनी बननी है, रेलवे हॉस्पिटल बनना है, तो ये वर्क वाले सब देखेंगे। तो आपको जिस भी हिस्से में इंटरेस्ट हो आप फ्यूचर में उसमें जा सकते हैं। अब रही बात इसकी सैलरी की, तो ये लास्ट नोट डेटा है, ठीक है ना, मेरे पास, मतलब ये समय समय पर थोड़ा चेंज भी होता रहता है और अब जब वैकेंसी निकलेगी तो आ, क्या बेसिकली फाइनल स्ट्रक्चर होगा वो वैकेंसी निकलने पर देखेंगे। फिलहाल के लिए ये लास्ट नोट डेटा है कि बेसिक सैलरी अगर आप देखें तो चवालीस हजार नौ सौ, उसके बाद डीएलएस अलाउंस आपको लगभग लगभग इकतीस परसेंट मिल जाता है, ये भी फिक्स नहीं है, चेंज होता रहता है, ठीक है। इस हिसाब से मिनिमम सैलरी तो आपकी अट्ठावन हजार रुपए के आसपास बन जाती है, उन फिफ्टी नाइन, अट्ठावन हजार आठ सौ उन्नीस रुपए आप इस हिसाब से। तो फिर आपको एचआरए भी मिलता है, वो डिपेंड करेगा कि किस एरिया में आपको भेजा गया, किस डिवीजन में, कहीं पे सत्ताईस परसेंट, कहीं पे अट्ठारह, कहीं पे नौ, कहीं पे हो सकता है इससे भी ज्यादा अब इंक्रीज हो गया है, ठीक है ना। फिर ट्रेवलिंग, अगर आपको कहीं पे भेजा जा रहा है तो डिस्टेंस एंड टाइम के हिसाब से भी आपको कॉम्पनसेट किया जाता है।
और ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट भी आपको ऑफिस आने जाने के पैसे भी आपको महीने के हिसाब से कहीं पे छोटी सिटीज में तीन हजार, बड़ी सिटीज में साढ़े चार हजार रुपए इस हिसाब से मिलते हैं, जो कि टोटल आपकी सैलरी मोटी मोटी पिचहत्तर से अस्सी हजार रुपए के आसपास तैयार कर देता है। यानी कि एक senior section engineer की जो सैलरी है वो काफी अच्छी सैलरी है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पर्क यह है कि आपके पास हमेशा असिस्टेंट अवेलेबल होते हैं। फर्स्ट क्लास का ट्रेवलिंग पास होता है, ऑल ओवर इंडिया आप रेलवे से कहीं भी ट्रेवल करिए। और कई सारे स्टेट एई के एग्जाम होते हैं, उनमें कई ऐसे स्टे, स्टेट एग्जाम है जिनसे सैलरी आपकी यहां पर रेलवे में ज्यादा बैठती है। बट ये जिम्मेदारी वाला काम है दोस्तों, ठीक है ना। इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि जब आप senior section engineer as a select होंगे रेलवे में, तो उसके बाद प्रमोशन के बाद आप बनेंगे सेक्शनल इंचार्ज। और जब आप टोटल पांच साल सर्व कर लेंगे रेलवे के अंदर, तो एक इंटरनल एग्जाम होगा जिसको पास करने के बाद आप बन जाते हैं assistant divisional engineer, AEN, AEN आप बन जाएंगे, ठीक है ना। फिर आप बनेंगे डिविजनल इंजीनियर, फिर आप बनेंगे सीनियर डिविजनल इंजीनियर, और इस तरह से आपका करियर पाथ ऊपर की तरफ मूव करता है। तो आपको करियर पाथ भी अपना पता है। अब यहां पर जो senior section engineer की वैकेंसी आती है उसके अंदर सिर्फ बीटेक वाले एलिजिबल होते हैं, मिनिमम क्वालिफिकेशन बीटेक होती है, डिप्लोमा वाले एलिजिबल नहीं होते। डिप्लोमा वाले जूनियर इंजीनियर के एग्जाम के अंदर एलिजिबल होते हैं, असिस्टेंट लोको पायलट के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है ना। तो इन एग्जाम्स के अंदर आप एलिजिबिलिटी रखते हैं, ठीक है। तो जूनियर इंजीनियर पर भी अगर आपको वीडियो की जरूरत है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं पूरी चीज आपको बता दूंगा। बाकी आप अगर आप आने वाले एसएससी जेई एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो मैंने आप लोगों के लिए एक अफोर्डेबल अच्छी PYQ book of SSC JE launch की है, आप चाहें तो इसको ले सकते हैं, testbook की एप्लीकेशन से आप ले लीजिएगा, ठीक है ना। testbook की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। खास बात मैं ये भी बता देता हूं, ठीक है ना, कि अगर आपको कोई भी दिक्कत है, ठीक है ना, regarding RRB JE, SSC JE या कोई भी ae je exam के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, तो एक फॉर्म मैंने आप लोगों को दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में, आप उसको फिल करके अपना क्वेश्चन उसमें लिख सकते हैं, ताकि अगर उसके अंदर ये एक कोई ऐसा सवाल होगा जिसमें कि मुझे लगता है कि आपको जवाब देना चाहिए या आपको जवाब मिलना चाहिए, तो मैं उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाऊंगा। सो आप अपना अपना क्वेश्चन उसके अंदर डाल सकते हैं और आप जरूर बताएं, ताकि आप लोगों के सवालों का जो उत्तर है वो मैं वीडियो के फॉर्म में या किसी भी तरह के फॉर्म में आप तक पहुंचा सकूं और आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकूं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आने वाले एसएससी जेई का देखिए कैलेंडर आउट है, रेलवेज का नहीं है, मैं अच्छे से जानता हूं, ठीक है ना, तब भी आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूं ताकि आप शुरुआत से रेडी रहें। अगर आप एसएससी जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो मैं एडवांस में आपको बता देता हूं, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है ना, आपको testbook सर्च करना है गूगल पर, इनकी वेबसाइट खुल जाएगी, या फिर testbook की आपके पास एप्लीकेशन भी है तो भी आप उसके अंदर Supercoaching चूज करिए। Supercoaching के अंदर ae je exam चूज करिए और ae je exam चूज करने पर आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट फायदा यह मिलेगा कि आपको एजुकेशन का नेटफ्लिक्स मिल जाएगा या एजुकेशन का अमेजॉन प्राइम मिल जाएगा, जिसमें कि ये है सिविल इंजीनियरिंग, ठीक है ना। आप हो सकता है इलेक्ट्रिकल के हो, मैकेनिकल के हो, तो आप मैकेनिकल वाली सुपर कोचिंग चूज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल वाली चूज कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन योर ब्रांच। और उसके अंदर आप आने वाले या ऑनगोइंग सारी वैकेंसीज का एक सब्सक्रिप्शन लेकर पढ़ सकते हो। जैसे अभी एसएससी की निकली हुई है, आप पढ़ रहे हो, आपने इनरोल कर लिया, आपने पढ़ना शुरू कर दिया। मान लेते दो दिन बाद रेलवे की वैकेंसी आउट हो जाती है, तो आपको अलग से एनरोल करने की जरूरत नहीं है। इसी क्लास के साथ आपको रेलवेज की क्लास भी मिलेगी, आपको कुछ अलग से एनरोलमेंट की जरूरत नहीं पड़ने वाली। यही पावर हमने एक बच्चे को टेस्टबुक द्वारा दी है। जैसे एआईएटीसी की वैकेंसी निकली हुई है, आप इसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं साथ साथ एई एग्जाम्स के लिए आपकी क्लासेस चल रही हैं, तो एई एग्जाम की, तो कोई ae je exam हो, एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में आप प्रिपेयर करिए, चाहे वो सीबीटी वन हो, चाहे वो सीबीटी टू हो, ठीक है ना। और साथ के साथ इसी के अंदर स्टडी नोट्स हैं, इसी के अंदर आपके सब एग्जाम्स की, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो, महाराष्ट्र का कोई एग्जाम हो, कहीं ऑल ओवर इंडिया कोई एग्जाम हो, एई या जेई लेवल का, इसमें सारे एग्जाम्स की टेस्ट सीरीज है। आपके घर पर ये एसएससी जेई की प्रीवियस ईयर बुक भी आएगी। और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं, ये भी एक अफोर्डेबल प्राइस आपको लग रहा होगा इतनी सारी चीजें मिल रही हैं बहुत महंगा होगा, नहीं, ठीक है ना। And this is very affordable. Six months का सब्सक्रिप्शन अप्रोक्सीमेटली पैंतीस सौ छिहत्तर रुपए का दिख रहा है। इसको भी हम और कम करके देखेंगे, क्योंकि टेस्ट बुक पे आप हमेशा मेरा नाम यूज कर सकते हो। This is universal name for test book. Shubham sir आपने जैसे ही यहां पर लिखा, शुभम सर लिखते ही ये प्राइस रिड्यूस हो जाएगा। एंड दिस प्राइस ये यूजुअली फ्लक्चुएट होता रहता है, तो अभी सेल चल रही थी इस वजह से ये प्राइस कम दिख रहा है। अगर नॉन सेल डे भी होगा, ठीक है ना, तो भी ये बहुत ज्यादा हाइक आपको नहीं नजर आएगा, ठीक है ना। तो कोशिश करिए, इनरोल करिए, अपना लिए पढ़िए। कोई ए या जेई का आपका सपना है बनने का, एग्जाम क्रैक करिए, क्योंकि you have test book with you. और आपकी कोई प्रॉब्लम है तो गूगल फॉर्म आपको दिया गया है, आप भर के अपनी प्रॉब्लम मुझे बताइए ताकि मैं उसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर सकूं। धन्यवाद।